साइनस को हिंदी में कहते हैं वायु विवर। ये हमारे चेहरे की जो हड्डियां हैं, नाक के आसपास चेहरे की जो हड्डियां हैं, उनके अंदर खाली जगह होता है कि अगर हमारे चेहरे की सारी हड्डियां पूरी तरह से भरी हुई हों तो चेहरा बहुत भारी हो जाएगा। तो चेहरा को हल्का करने के लिए भी, चेहरा हमारा हल्का हो, इसके लिए भी हड्डियों के अंदर खाली जगह बनाया गया है जिसमें नम हवा भरी होती है, जिसे साइनस कहते हैं। साइनस चार जोड़े होते हैं। जो सबसे पहले हमारे चेहरे पर होता है मैक्सिलरी साइनस, यहाँ होता है। नाक के अंदर होता है इथमॉइड, सर के ऊपर होता है हमारे फ्रंटल साइनस फोरहेड पे, और आंख के पीछे होता है स्फेनॉइड साइनस। तो हमारे चार जोड़े साइनस होते हैं, लेकिन साइनस दो प्रकार के होते हैं, एक्यूट और क्रोनिक। साइनोसाइटिस का जो इन्फेक्शन है वो अगर चार हफ्ते के अंदर ठीक हो जाए तो उसे हम कहते हैं एक्यूट साइनोसाइटिस। और जो साइनोसाइटिस जो है, साइनस का इन्फेक्शन, अगर वो बारह हफ्ते या उससे ज़्यादा का टाइम लेता है ठीक होने में, तो उसे हम कहते हैं क्रोनिक साइनोसाइटिस। साइनोसाइटिस में सबसे पहले हमें बुखार आता है, सर में दर्द होता है, चेहरा पूरा भारी भारी लगता है, पूरे शरीर में दर्द, और ये हमें कभी-कभी इस तरह की फीलिंग्स आती हैं कि शायद हमें आँख में दर्द हो रहा हो, कंफ्यूजन होता है कि आँख में दर्द हो रहा हो, या फिर सर में, पूरे सर में दर्द हो, आधे सर में दर्द होता है। जो अफेक्टेड साइनस है एक साइड के तो एक ही साइड दर्द होता है। नाक हमारा बंद रहता है, नाक से पीला पीला सेक्रीशंस आते हैं, जो काफ़ी थिक गाढ़ा सेक्रीशंस आता है। मरीज इस वजह से काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करता है। अगर साइनस दोनों तरफ के साइनस इन्वॉल्व हैं, सर में दर्द होता है, कभी-कभी मरीज के आधे सर में दर्द होता है, चेहरा पूरा भारी लगता है, आंखों से कभी-कभी पानी आता है, बुखार के भी सिम्टम्स कभी-कभी होते हैं साथ में, गले में आवाज़ बदल जाती है मरीज की। जो हमारे नाक की चमड़ी है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है नाक में, ओरल कैविटी के अंदर, उसी तरह की म्यूकस लाइनिंग होती है हमारे साइनस में। अब क्या होता है कि जब भी कभी इन्फेक्शन होता है या एलर्जी होती है तो म्यूकस मेम्ब्रेन से सेक्रीशंस ज़्यादा निकलते हैं, और दूसरा म्यूकस मेम्ब्रेन में सूजन आ जाती है। सूजन आने की वजह से जो साइनस की ओपनिंग है वो थोड़ी बंद हो जाती है, या सेक्रीशंस जो साइनस के अंदर हैं वो कम निकलते हैं, तो अंदर साइनस के अंदर जो सेक्रीशंस रुक गए हैं उनमें इन्फेक्शन हो जाता है और वो फिर गाढ़े गाढ़ा होके और साइनस को ब्लॉक कर देते हैं। इससे हमें सर पूरा भारी भारी, चेहरा पूरा भारी भारी लगता है, सर में दर्द होता है, हैवीनेस लगता है। और ये साइनस में जो इन्फेक्शन है ये बैक्टीरियल हो सकते हैं, वायरल हो सकते हैं, फंगल इन्फेक्शन हो सकते हैं। साइनस में कभी-कभी कुछ लोगों को एलर्जी होती है, धूल से, डस्ट से, फ्यूम से, सिगरेट के स्मोक से या दूसरे धुआं से, तो ये भी एक साइनस के वजह है। दूसरा है कुछ स्ट्रक्चरल डिफॉर्मिटी होती है, जैसे हमारे नाक की हड्डी का टेढ़ा होना, सिस्टिक फाइब्रोसिस का होना। सिस्टिक फाइब्रोसिस में नेजल से जो सेक्रीशंस है वो काफ़ी गाढ़ा हो जाता है, थिक हो जाता है। जब नाक की हड्डी टेढ़ी होती है तो साइनस में ठीक से एरिएशन नहीं होता है, सेक्रीशंस बाहर नहीं आ पाते हैं और चूंकि सेक्रीशंस अंदर रहने की वजह से ये इन्फेक्ट कर जाते हैं और फिर साइनोसाइटिस डेवलप कर जाता है। जब भी मरीज को साइनस की शिकायत हो, आधे सर में दर्द हो, सर भारी भारी लगे तो या नाक बंद हो, नाक से गाढ़ा सेक्रीशंस बाहर आने लगे तो डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करना चाहिए। साइनोसाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए पहले हम लोग क्लिनिकल डायग्नोज करते हैं। साइनस के कुछ साइनस पॉइंट्स हैं, टेंडर टेंडरनेस पॉइंट, उसे हम इलिसिट करते हैं, क्लिनिकल चेक करते हैं तो हमें पता लगता है मरीज को साइनस की तकलीफ है, साइनोसाइटिस की तकलीफ है, साइनस टेंडरनेस प्रेजेंट होता है। दूसरा, दूरबीन से नाक की जांच करते हैं, जिससे हमें पता लगता है कि साइनोसाइटिस की तकलीफ है। मरीज को हम सीटी पीएनएस करवाते हैं, जिसमें हमें पता लगता है कि मरीज के कितने साइनस इन्वॉल्व हैं और क्या स्थिति है। फिर एक बार मरीज को अगर साइनोसाइटिस की तकलीफ हो तो फिर हम मरीज को मरीज का इलाज करते हैं। इलाज के लिए उसे ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक दी जाती है, एमॉक्सी एमॉक्सिसिलिन क्लेवुलैनिक एसिड के कॉम्बिनेशन हम लोग देते हैं मोस्ट कॉमनली। इसके साथ ही नेजल ड्रॉप हम लोग देते हैं, क्योंकि सेक्रीशंस भी होते हैं तो हम लोग एंटीहिस्टामिनिक भी देते हैं, तो इनसे मरीज को काफ़ी राहत मिलती है। इसके साथ ही मरीज को एडवाइस करते हैं कि मरीज हॉट कंप्रेशन दे, चाहे साइनस जहाँ भी है, चाहे फोरहेड पे, चेहरे पे गर्म कपड़े से थोड़ा सा सिकाई करे और गर्म पानी का बफारा ले। गर्म पानी का स्टीम नाक से लेने से मरीज को काफ़ी राहत मिलती है। साइनस को रोकने के लिए सबसे पहले जो एग्रीवेटिंग फैक्टर्स हैं, जैसे कुछ लोगों को धूल डस्ट से एलर्जी है, कुछ लोगों को इन्फेक्शन है, उन्हें तो एंटीबायोटिक से दी जाती है, लेकिन जो एलर्जिक हैं धूल से, डस्ट से, फ्यूम्स से, सिगरेट के स्मोक से, धुआं से या किसी अन्य चीज़ से, कुछ लोग होते हैं पोलेंस पोलेंस से या घास से इन्फेक्ट एलर्जिक होते हैं, तो वैसे लोगों को इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए, एलर्जी जिस चीज़ से है उससे अवॉइड करना चाहिए। दूसरा है, कुछ लोगों की नाक की हड्डी टेढ़ी होती है, उन लोगों को सिस्टिक फाइब्रोसिस होती है, जो अंडरलाइंग कॉज हैं उन्हें हटान हटाने से इसका बचाव होता है। जैसे नाक की हड्डी टेढ़ी है तो उसके लिए सेप्टोप्लास्टी या या एसएमआर सर्जरी करते हैं। कुछ लोगों में जो साइनस ओपनिंग है वो कम्प्लीटली ब्लॉक हो जाता है, तो उसके लिए दूरबीन से फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी भी की जाती है, इससे इसका बचाव होता है।